हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में एक ज़बरदस्त profitable trading strategy के ऊपर बात करने जा रहे हैं, जो कि आपका होगा based on MACD and EMA। और अगर आप सोच रहे हैं कि macd और ईएमए के ऊपर हमने पहले ही बहुत सारे स्ट्रेटजी देख ली हैं, तो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप macd का एक अलग तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जिसको जनरली लोग इग्नोर कर देते हैं, लेकिन अगर आप उसका इस्तेमाल करेंगे तो आप अपने ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल इंप्रूव कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम एक न्यू स्ट्रेटजी देखते हैं based on MACD and EMA, जो कि आपके ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को इंक्रीज करेगा। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका भारत फोर्ज का चार्ट है, 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है। इसके बेसिस पे आप चाहो तो इंट्राडे ट्रेडिंग भी कर सकते हो और अगर आप चाहो तो स्विंग ट्रेडिंग भी किया जा सकता है। लेकिन अगर आप चाहो तो यहाँ पे टाइमिंग भी चेंजेस कर सकते हो, टाइमिंग में कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। 15 मिनट के जगह पे आप 1 आवर 4 आवर का टाइम फ्रेम वाला चार्ट भी यूज कर सकते हो for the purpose of swing trading and positional trading. अब यहाँ पे हमें देखिए हमने क्या इंडिकेटर का इस्तेमाल किया। सबसे पहले मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, हम macd indicator का इस्तेमाल कर रहे हैं और दूसरा यहाँ पे हम 21 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज यानी ईएमए का इस्तेमाल करने जा रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए हम macd और ईएमए का इन जनरल इस्तेमाल नहीं करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे हमें बाई साइड की तरफ सिग्नल दिया, लेकिन यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ नहीं जाएंगे। यहाँ पे भी हमें सेल साइड की तरफ सिग्नल दिया, यहाँ पे भी हम सेल साइड की तरफ नहीं जाएंगे। यहाँ पे फिर से बाई साइड की तरफ सिग्नल मिला, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ जाएंगे, फिर यहाँ पे सेल साइड की तरफ जाने के लिए बोला है, यहाँ पे भी हम सेल साइड की तरफ नहीं जाएंगे। तो कहीं पे हम सेल साइड की तरफ जा रहे हैं, कहीं पे बाई साइड की तरफ जा रहे हैं, कहीं पे हम इसको फॉलो नहीं कर रहे हैं, यानी हम हर एक जगह इसको फॉलो नहीं करेंगे। कब हमें इसको फॉलो करना है और कब हमें इसको फॉलो नहीं करना है, ये आपको समझ में आना चाहिए। और यही चीज़ है जो कि आपको लॉसेस को अवॉइड करके देगा, क्योंकि अल्टीमेटली अगर आप 10 ट्रेड लोगे तो उसमें से एक दो ट्रेड में आपको प्रॉफिट मिल ही जाएगा। प्रॉब्लम कहाँ पे आता है, क्योंकि हमें लॉसेस ज़्यादा उठाना पड़ता है। तो अगर हम जो भी लॉसेस हो रहा है उस लॉसेस को हटा दे तो आपका ट्रेड ऑटोमेटिकली profitable ट्रेड बन जाएगा। तो हमें प्रॉफिट पे फोकस नहीं करना, लॉसेस को कैसे हम कम कर सकते हैं, कैसे उसको हम हटा सकते हैं, उस पर फोकस करना। और उसी को ध्यान रखते हुए हमने इस स्ट्रेटजी का फॉर्मेशन किया, इस स्ट्रेटजी के ऊपर बात करने जा रहे हैं। तो अब देखिए यहाँ पे हम जो macd का इस्तेमाल कर रहे हैं, इन जनरल इस्तेमाल नहीं करेंगे। यहाँ पे हम कुछ कंडीशन अप्लाई करेंगे, यानी कुछ पॉइंट यहाँ पे हमें ध्यान रखने की जरूरत होगी ताकि इस तरह के जो बाय और सेल सिग्नल मिलते हैं उससे हम अपने आप को बचा सके। क्योंकि अगर आप हर एक सिग्नल को फॉलो करोगे प्रॉफिट तो मिलेगा, लेकिन वही होगा कि प्रॉफिट ज़्यादा लॉस में होगा और ओवरऑल ट्रेड आपका नुकसान में होगा। तो सबसे पहला यहाँ पे आपको रेड और ग्रीन लाइन देखने को मिलेगा। तो जब आपका ग्रीन लाइन रेड को क्रॉस करके ऊपर जाता है तो यहाँ पे हमें क्या करना, बाय साइड की तरफ ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करना है। और जब ग्रीन लाइन रेड को क्रॉस करके नीचे जाता है तो सेल साइड की तरफ जाना। लेकिन जब आप macd ओपन करोगे तो हो सकता है कि आपको ये ग्रीन रेड नहीं दिखे, कोई और कलर का लाइन दिखे। तो आपको इसको चेंजेस कैसे करना वो सबसे पहले बता देता हूँ। तो आपको यहाँ पे सेटिंग्स पे जाना है और आपको स्टाइल पे आना है। उसके बाद जो macd का कलर है वो आपको ग्रीन रखना है और जो सिग्नल का कलर है वो आपको रेड रखना है, तभी आपका ये ग्रीन और रेड कलर का लाइन आएगा जिसके बेसिस पे आप आसानी से ट्रेड कर सकते हो। पहला कंसिडरेशन क्या है कि जब हमें सेल सिग्नल मिले तो वो कहाँ मिलना चाहिए, वो हमें अपर हाफ में मिलना चाहिए, जैसे कि यहाँ पे हमें मिलता हुआ दिख रहा है। और जब हमें बाई सिग्नल मिले तो वो हमें लोअर हाफ में यानी लोअर पोर्शन में दिखना चाहिए, तभी हम इसके बेसिस पे जाएंगे। यानी बाई सिग्नल लोअर पोर्शन में और सेल सिग्नल अपर पोर्शन में मिलना चाहिए। पहला पॉइंट ये आपको ध्यान रखने की जरूरत है। दूसरा पॉइंट कि जब हमें यहाँ पे सेल सिग्नल मिल रहा है या फिर बाई सिग्नल मिल रहा है, उससे पहले ये जो कैंडल है जनरली लोग इसको इग्नोर कर देते हैं, लेकिन इसको यहाँ पे हम फोकस करेंगे और इसका भी हम ट्रेडिंग में इस्तेमाल करेंगे। कैसे, हमें देखना है कि जब हमें सेल या बाई के लिए जाना है उससे पहले यहाँ पे कैंडलस्टिक का साइज बिग होना चाहिए। ये हमें क्या दिखाता है, ये हमें दिखाता है कि मार्केट में मोमेंटम है और मोमेंटम के साथ यहाँ पे हमें बाई या फिर सेल सिग्नल मिला। अगर कोई भी सिग्नल आपको मोमेंटम के साथ मिलता है मतलब मोमेंटम आगे भी कंटिन्यू रहेगा और फिर हमें यहाँ से प्रॉफिट बनाना थोड़ा सा आसान हो जाएगा। तो इसीलिए हमें यहाँ पे देखना है कि जब भी हमें बाई या सेल सिग्नल मिल रहा है उससे पहले इस तरह का बिग कैंडल का फॉर्मेशन होना जरूरी है। तो बस दो ही पॉइंट रखना है, बाई सिग्नल नीचे पोर्शन पे, सेल सिग्नल ऊपर वाले पोर्शन पे, और बाय और सेल सिग्नल से पहले कैंडल का साइज बिग होना चाहिए। बस macd में यही कंसिडरेशन करना है। और जब प्राइस आपका जीरो लाइन के आसपास हो तो वहां पे हमें कोई ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करना, कोई बाय या सेल सिग्नल को फॉलो नहीं करना। अब हम आते हैं दूसरा इंडिकेटर जो कि आपका 21 डे EMA। अब देखिए प्राइस जैसे ही 21 डे EMA के ऊपर जाएगा, यहाँ पे हम बाय साइड की तरफ जा सकते हैं और इसके नीचे आते हैं हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। लेकिन यहाँ पे जो बाय और सेल साइड का प्रोसेस होगा या फिर 21 डे EMA की बात कर ले, ये सारा काम कहाँ पे होना चाहिए, आइदर सपोर्ट के करीब होना चाहिए या फिर रेसिस्टेंस लेवल के करीब होना चाहिए। अब हम ऐसा क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि जब भी प्राइस सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल करीब आएगा दो ही काम होगा, आइदर प्राइस में कंटिन्यूएशन आएगा, सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करेगा या फिर वहां से रिवर्सल लेगा। और इन दोनों कंडीशन में मार्केट में मोमेंटम देखने को मिलेगा, मार्केट में वॉलेटिलिटी देखने को मिलेगा और उसी वॉलेटिलिटी और मोमेंटम पे राइड करते हुए हम अपने ट्रेड को प्रॉफिटेबल बना सकते हैं। तो बस यही ध्यान रखना है। सबसे पहला macd जो मैंने पॉइंट बताया वो ध्यान रखने की जरूरत है। दूसरा, 21 डे ईएमए यूज करना है और इसके साथ साथ ये सारा जो प्रोसेस होगा वो कहाँ पे होगा, वो आइदर सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस लेवल के करीब होना चाहिए। बस यही पॉइंट हमें ध्यान रखने की जरूरत है, बाकी यहाँ पे कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। जो भी स्ट्रेटजी है मैं आपको सारा का सारा सिंपल तरीके से बताने की कोशिश कर रहा हूँ, और कहीं पे भी कुछ भी कंफ्यूजन हो, डाउट हो, समझ में नहीं आए तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहाँ पे आपको प्रॉपर आंसर किया जाएगा। और अगर आप नए हैं, चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ताकि इस तरह के रेगुलर अपडेट आपके पास पहुंच जाए और आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। तो अब यहाँ पे देखिए, हम एग्जाम्पल के जरिए और क्लैरिटी के साथ समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे हमें बाई साइड की तरफ सिग्नल मिला है और इसने क्या किया, 21 डे ईएमए को भी क्रॉस करके ऊपर निकला है। लेकिन हमने क्या बोला था, बाई सिग्नल हमें मिलना चाहिए लोअर पोर्शन से, यहाँ पे मिला जीरो लाइन करीब, तो यहीं पे हम ट्रेडिंग पोजीशंस को अवॉइड कर देंगे, हम ट्रेड नहीं करेंगे। अब यहाँ पे हमें अच्छा खासा प्रॉफिट मिला है, लेकिन फिर भी हम ट्रेड को छोड़ रहे हैं, क्योंकि अगर आप इन सारे प्रॉफिट के पीछे जाओगे तो आप ट्रैप में फंस सकते हो, क्योंकि यही सारा मूव दिखा के ट्रैप में फंसाया जाता है ताकि आप इसके बेसिस पे ट्रैप, ट्रैप हो जाओ। क्योंकि जब भी हम मछली पकड़ते हैं हम खाली कुछ भी नहीं डालते, उसमें हम दाना डालते हैं या फिर कुछ ऐसा चीज डालते हैं जिसके बेसिस से मछली अट्रैक्ट हो और वो उसमें फंस जाए। तो यही सारा कुछ ये हुक है जिसमें आपको फंसाने की कोशिश किया जा रहा है, तो आपको इसके बेसिस पे नहीं जाना। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमें सेल साइड की तरफ सिग्नल मिला है और ये अपर हाफ में भी मिला है, तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे, लेकिन उससे पहले कैंडल का साइज भी बिग होना चाहिए है, यानी macd ने क्लियर कट हमें इंडिकेशन दे दिया कि आप सेल साइड की तरफ जा सकते हो। और देखिए ये किस पॉइंट पे दिया, लगभग इस लेवल करीब दिया है। लेकिन जो हमें 21 डे ईएमए बताया है कि सेल साइड की तरफ जाना है, वो काफी लेट इस वाले पोर्शन पे बताया है। और इस पॉइंट पे macd कहाँ पे है, इस पॉइंट पे अगर हम बात करें तो देख सकते हैं macd ऑलरेडी काफी नीचे साइड की तरफ आ गया, यानी यहाँ पे हमें 21 डे ईएमए की तरफ से लेट सिग्नल मिलता हुआ दिखा है। तो अगर इस तरह से लेट सिग्नल मिलता है फिर भी यहाँ पे हम क्या करेंगे, ट्रेडिंग पोजीशंस अवॉइड करेंगे, हम ट्रेड नहीं लेंगे। यानी सारा कुछ हमें परफेक्ट टाइम पे मिलना चाहिए, कुछ भी हमारे अकॉर्डिंग अगर नहीं हो रहा है तो हम ट्रेड नहीं करेंगे। तो यहाँ पे एक और चीज़ है कि मैं आपको दोनों चीज़ बता रहा हूँ कि कब आपको ट्रेड नहीं करना है, कब आपको ट्रेड करना है। अगर मैं सिंपल आपको स्ट्रेटजी बता दूं कि ऐसे ऐसे आपको ट्रेड करना है, तो जब ऐसा सिचुएशन आएगा कि जब आप ट्रेड नहीं करना है तो उस टाइम पे आप कंफ्यूज हो जाओगे। लेकिन यहाँ पे आपके सामने दोनों सिचुएशन है कि कब हमें ट्रेड नहीं करना, कब हमें ट्रेड करना, ताकि लाइव मार्केट में आपको कंफ्यूजन ना हो। और कोई स्टॉक्स में अगर सिग्नल नहीं मिल रहा तो हमारे पास मल्टीपल स्टॉक्स है, 5000 से ऊपर हमें स्टॉक्स देखने को मिलते हैं, तो किसी भी स्टॉक्स में हम जाके ट्रेड कर सकते हैं, हम किसी एक स्टॉक्स के पीछे नहीं भागेंगे। मार्केट में जैसे आप किसी के पीछे भागेगा वो आपको नुकसान जरूर देगा। उसके बाद हमें यहाँ पे फिर से एक बाई सिग्नल मिला, लोअर पोर्शन मिला, उससे पहले हमें यहाँ पे कैंडल का साइज बिग होना चाहिए। अब कैंडल कलर कुछ भी हमें उससे मतलब नहीं है, सिर्फ हमें कैंडल का साइज देखना है। हमें इसलिए साइज देखना है क्योंकि मोमेंटम को चेक करना है।
अब उसके बाद हमें देखना 21 डे ईएमए को। यहाँ पे अगर हम बात करें तो देख सकते हैं जैसे ये बाय सिग्नल दिया उसी टाइम पे 21 डे ईएमए को भी प्राइस ब्रेक करके ऊपर निकला है। अब यहाँ पे हमें देखना है कि ये सारा काम कोई सपोर्ट लेवल या फिर रेसिस्टेंस लेवल के करीब हुआ है या नहीं हुआ है। अब देखिए यहाँ पे हमें डायरेक्शन तो पहले से ही मिल गया कि प्राइस आपका नीचे से ऊपर साइड की तरफ जा रहा है। अगर यहाँ पे कोई रेसिस्टेंस लेवल होगा तो उसको प्राइस ब्रेक करके ऊपर निकलेगा तभी हम बाई करेंगे। अगर कोई आपका सपोर्ट लेवल होगा तो उसको रिस्पेक्ट करते हुए जाएगा तभी हम बाई साइड की तरफ ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। यानी आपको ये काफी हद तक फिल्टर करके भी macd दे देता है, डायरेक्शन भी क्लियर करके बता देता है आपको। तो यहाँ पे देखिए अगर हम बात करें तो 850 की बात करें तो ये आपका ऑप्शन चेन के बेसिस पे भी और प्रीवियस अगर आप लेवल्स देखें तो इसके बेसिस पे भी आपका ये सपोर्ट के रूप में काम करता हुआ दिखा है। और यहाँ पे एक और चीज मैं बता देना चाहूंगा, अगर आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल फाइंड करने में दिक्कत हो रही है तो सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल फाइंड करने का बस दो तीन सिंपल सा तरीका है। पहला तरीका है कि आप इसको ऑप्शन चेन के बेसिस पे फाइंड कर सकते हो। उसके बाद दूसरा पॉइंट है कि आप इसको प्राइस एक्शन के बेसिस पे फाइंड कर सकते हो। और तीसरा और मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आप इसको OHLC के बेसिस पे भी फाइंड कर सकते हैं, यानी ओपन हाई लो क्लोज के बेसिस पे भी फाइंड कर सकते हो। उसके बाद अब अगर हम यहाँ पे बात करें तो सबसे पहले ऑप्शन चेन की तरफ से भी हमें दिख गया कि बहुत जल्दी नजदीक में सपोर्ट लेवल है और प्रीवियस डे जो क्लोजिंग दिया है इसी के आसपास क्लोजिंग दिया। ये जो बिग रेड कैंडल है ये आपका न्यू डे का शुरुआत है, यानी ये जो क्लोजिंग है इसको भी इसने सपोर्ट के रूप में काम किया, यानी OHLC के बेसिस पे भी हमें यहाँ पे सपोर्ट लेवल देखने को मिला है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, बाई साइड की तरफ ट्रेड लेना। जैसे ही प्राइस इसके ऊपर निकला है हम इसी लेवल के आसपास बाई साइड की तरफ ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करेंगे, जो लोएस्ट पॉइंट है हमारे लिए स्टॉप लॉस के रूप में काम करेगा। और फिर हमें सेम डे देख सकते हैं अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा, इस टारगेट प्राइस के लिए जाएंगे और इस टारगेट प्राइस को इसने हिट कर दिया है। तो ऐसे ही हमें कब ट्रेड लेना है और कब ट्रेड नहीं लेना है ये सारा समझ होना जरूरी है। अब यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं और दूसरे एग्जाम्पल पे आते हैं। अब दूसरा एग्जाम्पल जो है वो हमारा बैंक निफ्टी का 15 मिनट टाइम फ्रेम, मतलब ये जो स्ट्रेटजी है इसका इस्तेमाल हम निफ्टी में कर सकते हैं, बैंक निफ्टी में कर सकते हैं, या फिर कोई पार्टिकुलर स्टॉक्स में भी इसका इस्तेमाल हम आसानी से कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आपको देखने की जरूरत है क्या हुआ, हमें नीचे में बाय सिग्नल मिला है और उससे पहले क्या देखने को मिल रहा है, कैंडल का साइज भी बिग है। बहुत सारे buy sell buy sell signal आपको मिलेंगे, आपको सही तरीके से ऑब्जर्व करना और फिर आपको पता चल जाएगा हमें किसके बेसिस पे जाना और किसके बेसिस पे नहीं जाना है। तो यहाँ पे देखिए हमें बाय साइड की तरफ सिग्नल मिला और यहाँ पे प्राइस भी इसको ब्रेक करके ऊपर निकला। अब हमें देखना है कि यहाँ पे कोई सपोर्ट लेवल या रेजिस्टेंस लेवल करीब ये सारा काम होना चाहिए। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो ये सारा काम कहाँ पे हो रहा, 43,000 एक काफी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के रूप में काम करता हुआ दिखा और प्राइस इसके नीचे आया है, लेकिन यहीं से फिर से वापस ऊपर साइड की तरफ लौटा है और जैसे इसके ऊपर निकला हम यहीं पे बाय साइड की तरफ ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। ये जो पैटर्न का लोएस्ट पॉइंट है, स्टॉप लॉस के रूप में काम करेगा। फिर हम इस टारगेट प्राइस यानी प्रीवियस स्विंग हाई के रूप में अपना टारगेट सेट कर सकते हैं और टारगेट प्राइस को इसने बहुत जल्दी आसानी से हिट कर दिया, यानी यहाँ पे हमें इंट्राडे में ही प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा है। तो आसानी से आप इसके बेसिस पे इंट्राडे भी ट्रेड कर सकते हैं और आप चाहो तो ऑप्शंस में भी ट्रेड कर सकते हैं। यहाँ पे आप 43,000 के कॉल ऑप्शंस को भी बाय करके बहुत जल्द प्रॉफिट बना सकते हो। तो इसका इस्तेमाल हम ऑप्शंस ट्रेडिंग में कर सकते हैं, फ्यूचर्स ट्रेडिंग में कर सकते हैं, डिलीवरी में कर सकते हैं, स्विंग ट्रेडिंग, पोजिशनल ट्रेडिंग में भी कर सकते हैं, टाइम फ्रेम को चेंजेस करते हुए। बस ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, जो कंडीशन मैंने बताया वो कंडीशंस यहाँ पे अप्लाई करना है। लेकिन जैसे ही आपका इसके आसपास हो या फिर यहाँ पे अगर हमें ज़्यादा बिग कैंडल देखने को नहीं मिले तो फिर यहाँ पे हमें ट्रेडिंग पोजीशंस अवॉइड करने की ज़रूरत है। बस कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना, जो पॉइंट मैंने बताया उसके बेसिस पे, बाकी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट या कंफ्यूजन हो, फिर से बता रहा हूं कि आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, प्रॉपर आपको रिप्लाई किया जाएगा। और वीडियो अगर आपको पसंद आए प्लीज लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए, ताकि इस तरह के और भी वीडियो हम रेगुलर बेसिस पे आपके लिए बनाते रहेंगे। सो that's all friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।